Hi everyone, welcome to Sarkaari Hut once again. तो इस वीडियो में हम लोग एक मोस्ट इंपॉर्टेंट डिस्कशन करने वाले हैं जो Uttarakhand के नर्सिंग एंड Paramedical की काउंसलिंग से रिलेटेड और उसके एडमिशन प्रोसेस से रिलेटेड रहने वाला है। तो हम लोग बेसिकली डिस्कशन करेंगे गवर्नमेंट और प्राइवेट कॉलेजेस की Fees Structure के बारे में। तो काउंसलिंग ऑलरेडी चल रही है अभी एंड लास्ट डेट जो है काफी जल्दी आने वाली है। I think 18 तक आप जो है रजिस्ट्रेशन कर सकते हो फर्स्ट राउंड की काउंसलिंग के लिए। तो ये है कि जिसने भी पार्टिसिपेट नहीं करा काउंसलिंग में, अगर आपने एग्जाम दिया था तो आप काउंसलिंग में जो है जरूर पार्टिसिपेट करें, ठीक है। और बाकी भी वीडियोस मैंने ऑलरेडी अपलोड की है कट ऑफ वगैरह के ऊपर, तो अगर आपको कोई भी चीज़ सर्च करनी है तो मेरे चैनल पर जाकर सर्च कर सकते हैं, या फिर आपको Uttarakhand के नर्सिंग Paramedical की काउंसलिंग से रिलेटेड कोई भी डाउट है तो उसके रिगार्डिंग आप वीडियो सर्च करें और आगे चैनल का नाम Sarkaari Hut लगा दे तो आपको वो वीडियो रिकमेंड हो जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पर देखो क्या है कि गवर्नमेंट और कॉलेज का जो आपका Fees Structure है, कितना खर्चा आएगा आपका पढ़ाई का नर्सिंग और Paramedical Courses के लिए, और वहीं पर प्राइवेट कॉलेजेस में कितना आएगा, तो वो सारी चीजें हम लोग डिस्कस करेंगे। और यहाँ पर जो है कि अगर लाइक आपको मेरी काउंसलिंग में पर्सनल हेल्प चाहिए, ठीक है, पर्सनलाइज गाइडेंस अगर आपको चाहिए तो आप मेरे मेंटरशिप बैच में एनरोल कर सकते हो, ठीक है। तो उसके charges rupees two hundred and ninety seven rupees है, जो कि वन टाइम पेमेंट है। एंड उसके बाद आपको एक ग्रुप में ऐड कर दिया जाएगा एंड मेरा कॉन्टैक्ट नंबर आपको मिल जाएगा, जिसके बाद आप डायरेक्टली मुझे कॉल करके आपके जितने भी डाउट्स हैं या फिर काउंसलिंग रिलेटेड आपको हेल्प चाहिए तो वो आप मेरे से ले सकते हो। तो उसमें एनरोल करने के लिए स्क्रीन पर दी गई टेलीग्राम आईडी पर आप मेरे को मैसेज कर सकते हो। कोई भी बाकी अगर आपका कोई डाउट है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताना, वहां पर मत पूछना, ठीक है। तो यहाँ पर देखो, पहले हम बात करेंगे यहाँ पर Nursing Courses के लिए गवर्नमेंट कॉलेज का Fees Structure, ठीक है। तो annual fee structure for nursing courses इन्होंने जो है अभी पुराना वाला ही डाला है, तो इसमें थोड़े बहुत चेंजेस आपको दिखाई दे सकते हैं, ठीक है, क्योंकि इनकी जो पीडीएफ है काफी पुरानी है। ये 2015-16 के टाइम की, 13-14 के टाइम की इन्होंने जो है ये पीडीएफ अपलोड की है, ठीक है। तो ये ऑफिशियल पीडीएफ है जो आपको वेबसाइट पर भी अवेलेबल हो जाएगी। 2015-16 के अकॉर्डिंग ये सारा आपको Fees Structure दिया हुआ है, ठीक है। तो सबसे पहला जो कोर्स है, इन्होंने कॉलम्स अलग अलग बनाए हुए हैं और उसमें पहला मतलब थर्ड नंबर पे जो कॉलम है वो आपका बेसिक BSc Nursing है, मतलब जो सिंपल वाला BSc Nursing होता है, 4 साल का जो कोर्स होता है ट्वेल्थ के बाद, वो वाला है, ठीक है। उसके बाद पोस्ट बेसिक BSc Nursing उनके लिए होता है जो जीएनएम कर चुके होते हैं, जीएनएम के बाद दो साल का और जो है डिग्री प्रोग्राम होता है। उसके बाद जो है यहाँ पर post basic BSc nursing for in service nursing personnel. तो इन सर्विस का मतलब ये कि पहले ऑलरेडी कोई अगर जॉब कर रहा है, अगर वो पोस्ट बेसिक करते हैं जीएनएम के बाद जॉब कर रहा है तो, तो उनके लिए Fees Structure थोड़ा सा डिफरेंट है, ठीक है। और उसके बाद एमएससी नर्सिंग के, तो यहाँ पर देख लो हम टोटल Fees Structure की बात कर लेते हैं और इसमें क्या क्या फीस इंक्लूड इंक्लूडेड है। तो एडमिशन या रजिस्ट्रेशन फीस है जो कि आपको एक ही बार देनी होती है, डेढ़ सौ रुपये सब में, ठीक है। बाकी एमएससी नर्सिंग में वन थाउजेंड है।
और ट्यूशन फीस की बात करें तो देखो BSc Nursing की 4500 है और पोस्ट बेसिक की भी 4500 है, लेकिन जो इन सर्विस कैंडिडेट्स हैं उनकी पच्चीस हजार पांच सौ रुपए है पोस्ट बेसिक नर्सिंग की और तीस हजार है एमएससी नर्सिंग की। लाइब्रेरी फीस की बात करें तो थ्री हंड्रेड रुपीज है आ, ये BSc Nursing और पोस्ट बेसिक के लिए, और पोस्ट बेसिक जो आपका इन सर्विस कैंडिडेट्स हैं उनके लिए डेढ़ सौ रुपए है और एमएससी नर्सिंग के लिए फाइव हंड्रेड। इसी तरीके से लेबोरेटरी फीस है, गेम्स या कल्चरल एक्टिविटी फी है, ठीक है। उसके बाद आईडी कार्ड की फीस रहती है आपकी थर्टी एट रुपीज। फिर सिक्योरिटी या कॉशन मनी है, तो ये जो तीन हजार रुपए आपको ये जो सिक्योरिटी फीस इन्होंने लिखा हुआ है ये एडमिशन के टाइम पर एक ही बार जमा होते हैं, हर साल ये जमा नहीं होते, ठीक है। तो ये है कि ये जो है ये आपका रिफंडेबल होता है, यानी कि जब आपका कोर्स कंप्लीट हो जाएगा, जैसे मान लो आप BSc Nursing कर रहे हो तो चार साल के बाद जब ये पूरा हो जाएगा तो तीन हजार रुपए ये वापस लेने की जिम्मेदारी आपकी होती है कॉलेज से, ठीक है। तो ये आपको तीन हजार रुपए वापस मिल जाएंगे। उसके बाद हॉस्टल की सिक्योरिटी फीस है, तो हॉस्टल की सिक्योरिटी फीस ये जो है पंद्रह सौ रुपए है, ठीक है। तो ये भी आपको जो है एडमिशन के टाइम पे एक ही बार देना होता है और ये भी आपको अपना कोर्स कंप्लीट करने के बाद वापस कर दी जाती है, ठीक है। फिर एग्जामिनेशन फीस है जो कि यूनिवर्सिटी के अकॉर्डिंग होती है, यानी कि ये आपकी चेंज होती रहती है हर साल, ठीक है। तो वो कितनी होती है, दो हजार होती है, अठारह सौ होती है, पंद्रह सौ होती है, या तीन हजार होती है, साढ़े तीन हजार होती है, तो वो आपको तभी पता चलेगा, ज्यादा नहीं होती, मतलब आपकी दो ढाई हजार के आसपास या तीन हजार तक होगी मैक्सिमम, ठीक है। और उसके बाद हॉस्टल की रेंट की बात करें तो अट्ठारह सौ रुपए, यानी कि एक साल का जो आपका हॉस्टल में रुकने का खर्चा है वो एक हजार आठ सौ रुपए है, ठीक है। यानी कि महीने का जो है लगभग लगभग जो आपका डेढ़ सौ रुपए का हो गया, ठीक है। तो ये हो गया। और उसके बाद मेस फीस, तो यहाँ पर इन्होंने मेस फीस के बारे में लिखा है स्टूडेंट्स कोऑपरेटिव मेस। तो स्टूडेंट्स कोऑपरेटिव मेस का मतलब है कि ये जो मेस होता है वो इनका प्राइवेट कॉन्ट्रैक्टर को दिया जाता है, यानी कि प्राइवेट ठेका दिया जाता है। तो जिस भी कंपनी या जिस भी मतलब ये मतलब जिस भी जो भी इसका टेंडर लेता है तो वो एक प्राइस बता देता है, उसके अकॉर्डिंग प्राइस सेट किए जाते हैं। तो आप जो है खाने का जो मेस चार्जेस होते हैं वो आप ये मान के चलो कि किसी भी कोर्स में अगर हॉस्टल है और वो आपको हॉस्टल में फूड प्रोवाइड कर रहे हैं तो उसका खर्चा ढाई हजार से लेके साढ़े तीन हजार रुपए के बीच में हो सकता है हर महीने का, ठीक है। मतलब यह है कि दिन का लगभग लगभग सौ रुपए का आपका खाने का खर्चा होता है, जिसमें आपका मॉर्निंग का ब्रेकफास्ट होता है, दोपहर का लंच होता है, फिर इवनिंग में टी या स्नैक्स भी हो सकते हैं और रात का फिर डिनर होता है। तो ये जो है आपका सौ से लेके एक सौ बीस रुपए तक या एक सौ तीस रुपए तक हो सकता है एक दिन का, जिसको हम ऑन एन एवरेज जो है ढाई हजार से लेके साढ़े तीन हजार रुपए पर मंथ मान, मान सकते हैं। तो ये है कि ऐसा जरूरी नहीं है कि सब कॉलेजेस में सेम हो, हो सकता है कि दून गवर्नमेंट कॉलेज है तो उसका अलग हो, हल्द्वानी वाले गवर्नमेंट कॉलेज का अलग हो, तो ये वेरी करता है, सब जगह अलग अलग हो सकता है, लेकिन इसकी रेंज ढाई से साढ़े तीन हजार के बीच में रहती है। तो इतना आपको खाने का देना पड़ता है, क्योंकि ये प्राइवेट मेस होता है, मतलब प्राइवेट कॉन्ट्रैक्टर के थ्रू होता है, तो उतने चार्जेस आपके जाते हैं। यहाँ पर गवर्नमेंट आपको खाने का खर्चा नहीं देती, ठीक है। उसके बाद है ट्रांसपोर्टेशन चार्जेस एज रिक्वायर्ड, तो देखो ट्रांसपोर्टेशन मतलब कहीं पर अगर नीड है, जैसे मान लो कि आ, क्या बोलते हैं कि जैसे कहीं पर ऐसा है कि आप नर्सिंग कर रहे हो, कॉलेज का कैंपस आपका कहीं और है, लेकिन जो क्लिनिकल ड्यूटीज वगैरह आपकी लगती हैं वो किसी मतलब हॉस्पिटल में जहां पर भी लग रही है, तो वो हॉस्पिटल में भी हो सकता है कि आपके हॉस्टल आपके हॉस्टल कैंपस से दूर हो या आपके कॉलेज कैंपस से दूर हो, तो वहां पर जो आना ले जाना मतलब जो भी आपका खर्चा होता है तो वो उसके अकॉर्डिंग होता है, वो फिर आपको कॉलेज में पता चलता है उसके बारे में, ठीक है। तो वो भी इन्होंने ऐसा कुछ मेंशन नहीं करा। तो अब यहाँ पर जो है इन्होंने टोटल जो दिखाया है बीएससी नर्सिंग की फीस के बारे में वो ग्यारह हजार आठ सौ तेरह रुपए दिखाया है प्लस अदर फीस। तो इसमें अदर फीस कौन सी आ गई, एक तो ट्रांसपोर्टेशन वाली हो गई, एक आपकी मेस फीस हो गई, वो आपको वहीं जाके पता चलेगा। तो यह ये है कि एडमिशन के टाइम पे आपको इतनी फीस जमा करनी होती है, ठीक है। तो ग्यारह हजार अट्ठा ग्यारह हजार आठ सौ तेरह रुपए वैसे तो इन्होंने दिए, दो हजार पंद्रह सोलह के अकॉर्डिंग ये Fees Structure चल रहा है। तो अगर इन्होंने अभी ये पीडीएफ अपलोड करी है, इसका मतलब ये है कि Fees Structure यही वाला रहना चाहिए, बट फिर भी आप ये मान के चलना कि पांच सौ हजार रुपए ऊपर नीचे हो सकता है, ठीक है। तो यही मान के चलो कि आपका तेरह हजार या तेरह साढ़े तेरह के अंदर अंदर जो है आपकी फीस जाएगी बीएससी नर्सिंग की, मतलब जितना आपको अमाउंट यहाँ दिया है उससे आप एक डेढ़ हजार रुपए ऊपर ही मान के चल सकते हो, ठीक है। एग्जैक्ट ये भी हो सकता है, इससे एक हजार या डेढ़ हजार रुपए ऊपर भी हो सकता है, ठीक है। तो ये हो गया बीएससी नर्सिंग का पोस्ट बेसिक का। और पोस्ट बेसिक में जो रेगुलर इन सर्विस कैंडिडेट है उनका थर्टी थाउजेंड के आसपास है, और जो एमएससी नर्सिंग वाले कैंडिडेट्स हैं उनका चालीस हजार के आसपास है। तो ये हो गया। अब बात करते हैं यहाँ पर एएनएम और जीएनएम के Fees Structure की, ठीक है। तो एएनएम जीएनएम में भी हॉस्टल होता है, वही सारी चीजें हैं यहाँ पर भी। और हॉस्टल की सिक्योरिटी फीस साढ़े सात सौ रुपए है और वैसे सिक्योरिटी फीस भी साढ़े सात सौ रुपए है एएनएम में, ठीक है। और जीएनएम में पंद्रह सौ और साढ़े सात सौ रुपए। और एक चीज ध्यान रखना, ये जो देखो मैंने आपको ये बारह तेरह हजार जो भी Fees Structure बताया, इसमें तीन हजार रुपए सिक्योरिटी फीस आपकी नॉर्मल वाली है और बाकी पंद्रह सौ रुपए आपकी हॉस्टल वाली है, यानी कि साढ़े चार हजार का तो खर्चा यही वाला हो गया, ठीक है। यानी कि सेकेंड ईयर से जो आपकी फीस जाएगी वो मे बी अगर बारह हजार के आसपास ये है तो आप उसमें से जो है लगभग चार साढ़े चार हजार रुपए और माइनस कर सकते हो, तो आठ हजार के आसपास आपकी कहीं ना कहीं फीस जाएगी सेकंड थर्ड और फोर्थ ईयर की, ठीक है। तो कुल मिलाकर जो है आपकी फीस दस हजार से कम ही रहेगी। बाकी आपका एग्जामिनेशन फीस वो आपको हर सेमेस्टर में देनी होगी, मेस चार्जेस आपको अलग से हर सेमेस्टर में मतलब हर महीने देने ही होंगे, और बाकी ट्रांसपोर्टेशन का अगर कोई चार्ज होता है तो वो देना होगा। बाकी पढ़ाई का जो खर्चा है वो आठ से दस हजार रुपए आपका साल का यहाँ पर आना है, क्योंकि ये तीन मतलब साढ़े चार हजार रुपए जो आपको एडमिशन के टाइम पे एक बार जमा करने होंगे, ये तो आपको चार साल बाद रिफंड हो जाएंगे। तो फीस आपका टोटल जो है वो लगभग लगभग आठ हजार के आसपास ही होता है एक साल का। बीएससी नर्सिंग की बात कर रहा हूँ और पोस्ट बेसिक नर्सिंग की, ऐसी बाकी अदर कोर्सेज में भी आप एस्टिमेट कर सकते हो। और एएनएम जीएनएम की यहाँ पर बात करें तो देखो एएनएम की इन्होंने फीस बताई है forty four hundred twenty seven rupees और जीएनएम की इन्होंने फीस बताई है छह हजार सात सौ तेरह रुपए, ठीक है। तो यहाँ पर आ, क्या है कि एएनएम की और जीएनएम की फीस है, ठीक है। और फोर्थ ईयर में आ, मतलब जीएनएम फोर्थ ईयर, पता नहीं उन्होंने फोर्थ ईयर क्यों लिखा है, ठीक है, फोर्थ ईयर नहीं होगा, मे बी हो सकता है कि फोर्थ सेमेस्टर होगा, ठीक है। तो जो भी मतलब ये है कि जो लास्ट ईयर इंटर्नशिप वगैरह होती है तो उसकी वजह से मतलब उसमें जो है थोड़ा बहुत आपका एक्स्ट्रा खर्चा हो सकता है इंटर्नशिप का। तो बाकी यहाँ पर जो जीएनएम की फीस इन्होंने दी छह हजार सात सौ के आसपास, यानी कि लगभग लगभग सात हजार के आसपास है। और उसमें आपकी जो है लगभग बाईस सौ रुपये जो है सिक्योरिटी मनी है। तो अगर आप दो हजार रुपये इसमें से माइनस कर दो तो पांच हजार रुपये के आसपास आप मान सकते हो कि आपकी जीएनएम का खर्चा जाएगा, जो पढ़ाई का खर्चा होगा। और एएनएम की बात करें तो एएनएम में भी आपका लगभग साढ़े तीन हजार रुपये का खर्चा जाएगा एक साल का, ये पढ़ाई का खर्चा है। बाकी हॉस्टल में खाने का खर्चा हर महीने आपको देना होगा अलग, वो मैंने आपको बता दिया, ढाई से साढ़े तीन हजार के बीच में होगा। और बाकी ट्रांसपोर्टेशन फीस अगर एप्लीकेबल होती है, और बाकी आपकी एग्जामिनेशन फीस। तो I hope ये आपको पता चल गया होगा। तो ये रहा हमारा गवर्नमेंट कॉलेज का Fees Structure. अब बात कर लेते हैं एक बार प्राइवेट कॉलेज के Fees Structure के बारे में, ठीक है। तो देखो प्राइवेट कॉलेज के Fees Structure की भी इन्होंने पीडीएफ अपलोड की है, बट मैं आपको बता दूं कि रियलिटी में ग्राउंड लेवल पर इस Fees Structure का कोई भी मतलब नहीं है, ठीक है। अब वो ऐसा इसलिए क्योंकि देखो इन्होंने लिखा तो है कि शिक्षण शुल्क जो ट्यूशन फीस है वो इन्होंने लिखा हुआ है कि एएनएम कोर्स के लिए forty one thousand eight hundred rupees है, जीएनएम कोर्स के लिए फोर्टी फोर थाउजेंड रुपीज है और BSc Nursing के लिए sixty one thousand six hundred rupees है। ये आपका स्टेट कोटे की सीट के लिए। स्टेट कोटा सीट का मतलब ये है कि अगर आप काउंसलिंग के थ्रू प्राइवेट कॉलेज में एडमिशन लेते हो तो आपको ट्यूशन फीस इतनी इतनी देनी पड़ेगी कोर्स के अकॉर्डिंग। एएनएम में इतनी, जीएनएम में इतनी और BSc Nursing में इतनी। और प्रबंधकीय कोटा का मतलब होता है जो आपका मैनेजमेंट कोटा होता है, यानी कि आप डायरेक्ट एडमिशन लेते हो या फिर आप अदर स्टेट से बिलोंग करते हो और आपने यहाँ का एग्जाम दिया था तब भी आपको मैनेजमेंट कोटा की सीट ही मिलेगी। तो उस केस में भी जो है आपका Fees Structure थोड़ा सा बढ़ जाता है, लगभग आठ दस हजार रुपये आपका बढ़ जाएगा, ठीक है, लगभग दस हजार रुपए के आसपास जो है वो बढ़ जाएगा। बट ये सिर्फ इन्होंने ट्यूशन फीस के बारे में इन्होंने दिया हुआ है, ठीक है। इन्होंने क्या दिया है, ये ट्यूशन फीस के बारे में दिया है, बाकी इन्होंने कोई भी और चीज यहां पर मेंशन नहीं करी। और पोस्ट बेसिक का इन्होंने लिखा है इकसठ हजार छह सौ, एमएससी नर्सिंग का सत्तर हजार, ठीक है। तो देखो ये जो आपका Fees Structure है इसमें इन्होंने जो फीस दी है वो क्या दिया है, ट्यूशन फीस दी है। अब होता क्या है कि एक्चुअली में जब आप प्राइवेट कॉलेज में एडमिशन लेते हो तो ये सिर्फ ट्यूशन फीस से उनका काम नहीं चलता। ट्यूशन फीस के अलावा भी बहुत सारे फीस होते हैं, जैसे अभी हमने देखे थे आईडी कार्ड फीस, जैसे गवर्नमेंट में अड़तीस रुपए है, ठीक है, वहां पर आपसे चार सौ रुपए या पांच सौ रुपए ले लेंगे सिर्फ आईडी कार्ड फीस के नाम पे, ठीक है। इसी तरीके से ट्रांसपोर्टेशन चार्जेस, मान लो कि वहां पे आपके गवर्नमेंट कॉलेज में जो है महीने का सपोज एक हजार रुपए ले रहे होंगे कहीं जाके, या नौ सौ रुपए कहीं ले रहे होंगे, तो वहीं प्राइवेट कॉलेज में हो सकता है चार हजार लें आपसे या पांच हजार लें, ठीक है। एग्जाम फीस अगर मान लो आपकी जो है मतलब एग्जाम फीस तो लगभग सबकी एक ही जैसी जाती है क्योंकि यूनिवर्सिटी सेम है, तो एग्जाम फीस तो आपको ऑनलाइन ही पे करनी होती है, बट कई बार ऐसा होता है कि उसके नाम पर भी ये ज्यादा पैसे ले लेते हैं, ठीक है। और बाकी भी बहुत सारे और होते हैं, जैसे लाइब्रेरी फीस हो गई, तो लाइब्रेरी फीस मान लो सौ डेढ़ सौ रुपये आपके गवर्नमेंट कॉलेज में है तो आपकी वहां पर पांच सौ रुपये या हजार रुपये लाइब्रेरी फीस ले लेंगे प्राइवेट कॉलेज में। तो ऐसे करके जो खर्चे बहुत कम होते हैं गवर्नमेंट कॉलेज में वो प्राइवेट कॉलेजेस बहुत बड़ा चढ़ाकर बताते हैं, ठीक है। और जिनको आप मना भी नहीं कर सकते देने से, क्योंकि वो ये बोलेंगे कि हमने तो आपको फोर्स करा नहीं है प्राइवेट कॉलेज में एडमिशन लेने के लिए, अगर आप आए हो तो आप अपनी मर्जी से आए हो और जो फीस हम आपसे मांगेंगे वो आपको देनी ही पड़ेगी, ठीक है। उसके बाद क्या है, जैसे आप यूनिफॉर्म का देखते हो तो भाई गवर्नमेंट कॉलेज में से यूनिफॉर्म वगैरह जब आप बनाओगे तो आपको पैसे काफी कम देने पड़ते हैं, लेकिन प्राइवेट कॉलेज में वही यूनिफॉर्म के पैसे तीन या चार गुने हो जाते हैं। अगर मान लो गवर्नमेंट कॉलेज में तीन हजार रुपए की यूनिफॉर्म बन रही होगी तो वही उसका प्राइवेट कॉलेज में जो है आपसे आठ हजार भी या दस हजार भी मांग सकते हैं यूनिफॉर्म के नाम पे, ठीक है। तो इस वजह से मैं ये बोल रहा हूँ कि प्राइवेट कॉलेजेस के Fees Structure, ये जो एक्चुअली में आपको ट्यूशन फीस दिख रही है, इस ट्यूशन फीस के अलावा भी बहुत सारे ऐसे खर्चे होते हैं जो वो आपको बताते हैं और वो बहुत ज्यादा ज्यादा होते हैं जितने एक्चुअली में नहीं होने चाहिए। तो प्राइवेट कॉलेज में देखो, अगर आप काउंसलिंग में पार्टिसिपेट कर रहे हो, पहली चीज तो ये है देखो कि अगर आपको ऐसा लगता है कि मेरे मार्क्स ज्यादा अच्छे नहीं आए, मुझे गवर्नमेंट कॉलेज बिल्कुल नहीं मिलेगा और मुझे प्राइवेट कॉलेज में एडमिशन लेना ही लेना है, तो मैं आपसे यही रिक्वेस्ट करूंगा कि फर्स्ट काउंसलिंग में ही आप प्राइवेट कॉलेज भर लें, सारे गवर्नमेंट कॉलेज ऊपर रखें, उसके बाद आप प्राइवेट कॉलेज रख लें, क्योंकि सीट्स बहुत जल्दी खत्म हो जाती हैं जो स्टेट कोटा की सीट्स होती हैं अगर आपको फीस कम चाहिए। और मैनेजमेंट सीट कोटा की जो सीट्स हैं वो ऑलरेडी खत्म हो चुकी हैं, क्योंकि जिन्होंने डायरेक्ट एडमिशन लेना होता है वो जुलाई तक अपना एडमिशन करवा लेते हैं, ठीक है ना। तो ये चीज आपको समझनी होगी। और अगर कोई ऐसा कैंडिडेट है जिसको लगता है कि मेरे चांसेस हैं गवर्नमेंट कॉलेज मिलने के, तो वो पहले और दूसरे राउंड में गवर्नमेंट कॉलेज के लिए ट्राई करे सिर्फ, और तीसरे राउंड में जो है गवर्नमेंट पहले डाले ऊपर की तरफ, सारे गवर्नमेंट डालने के बाद फिर वो प्राइवेट कॉलेज डाल सकता है। अब ये है कि पहली चीज तो आपको ये ध्यान रखनी है कि अगर आप किसी भी प्राइवेट कॉलेज में एडमिशन ले रहे हो, उस प्राइवेट कॉलेज को काउंसलिंग में फिल करने से पहले उसके बारे में सारी इंफॉर्मेशन ले लें, खाली दूसरों के कहने पर मत जाएं कि ये कॉलेज अच्छा है या, या ये कॉलेज बेकार है, ठीक है। या तो आप कॉलेज को विजिट कर सकते हैं या फिर कॉलेज की वेबसाइट वगैरह देख सकते हैं, कॉलेज में आप बात कर सकते हैं, ठीक है। कॉलेज का अगर कोई स्टूडेंट है, ठीक है, जो कि आपके जान पहचान का हो या रिलेशन में हो या कोई आपका बैचमेट हो या कोई फ्रेंड हो, तो उससे भी आप कॉलेज के बारे में इंफॉर्मेशन ले सकते हैं। और बाकी एक इंपॉर्टेंट चीज ये भी है कि अगर आपको कॉलेज का Fees Structure, private college का Fees Structure आपको किसी भी पर्टिकुलर कोर्स का पता करना है तो आप उस कॉलेज में ही डायरेक्टली कॉन्टेक्ट करें, तभी आपको Fees Structure के बारे में सही जानकारी मिल पाएगी।
और मैं आपसे ये रिक्वेस्ट करूंगा कि जब भी आप कॉल करें किसी भी कॉलेज में Fees Structure पता करने के लिए, मान लो कोई भी कोर्स के लिए करते हो, BSc Nursing के लिए कर रहे हो या बीएससी Paramedical के लिए, किसी के लिए भी कर रहे हो, तो फिर आप जो है क्या कर सकते हैं, आप उस, उस कॉल को रिकॉर्ड कर सकते हैं, सो that कि फ्यूचर में जो है वो ये ना कह पाए कि भाई हमने तो ऐसा कुछ बोला नहीं था, और बाद में क्या पता वो फीस को ज्यादा बताने लग जाए। ठीक है, तो ये चीज आपने थोड़ी सी ध्यान रखनी है। तो ये है कि जिस भी प्राइवेट कॉलेज में आप एडमिशन लेना चाहते हो, कॉलेज को पहले अच्छे से चेक कर लें और उसके Fees Structure को जानने के लिए सीधे कॉलेज में ही आप कॉन्टेक्ट करें। ठीक है, और एक चीज देखो मैं बता दूं कि देखो पैरामेडिकल का इसमें शायद Fees Structure इन्होंने नहीं दिया है, बट पैरामेडिकल का आप मान के चलो जो गवर्नमेंट कॉलेज की फीस है वो लगभग पचास हजार के अंदर अंदर है, पचास हजार के आसपास है Paramedical Courses की फीस। जितने भी सभी आपके डिग्री प्रोग्राम्स हैं, बीएससी कोर्सेज है पैरामेडिकल में, चाहे आपका ओटीटी हो या फिर आपका बीएमएलटी हो या फिर आपका जो है बीएमआरआईटी हो, तो सबकी फीस गवर्नमेंट कॉलेज में लगभग पचास हजार है और प्राइवेट कॉलेजेस में आपको कांटेक्ट करके ही पूछना पड़ेगा। प्राइवेट कॉलेज की फीस एक लाख से लगभग ऊपर ही ऊपर होगी या एक लाख के आसपास ही होगी, तो वो आपको जो है प्राइवेट कॉलेज में कंफर्म करना पड़ेगा। उसके बाद ही आप काउंसलिंग में वो कॉलेज को फिल करें, तभी आप वहां पर एडमिशन लें। ठीक है, तो I hope सारी इन्फॉर्मेशन आपको क्लियर हो गई है। अब इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। बाकी चैनल पर अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें एंड बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि फ्यूचर में भी आपको सारे अपडेट्स मिलते रहें। Okay, so thank you and have a nice day.